हल्लोव फ्रेंड्स वेल्कम बैग टू फन एड ओनली हिद स्टेडी हिद स्टेडी मां तमारू स्वागत छे साथ सो एकमा प्रश्ण सुधी आपड़े पहुंची चुक्या छे आनि पहला ना वीडियो तमें नो जोया होई तो ए अवश जोय ले जो चेनी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन मां तमने जोवा मलश बंगाल ना क्या क्रांतिकारी है जेल वास दरम्यान आजिवन उपवास थ शहीदी ने वहरे लिधी है तो भाई एक गरांतिकारी नो नाम चे जतीन दास पर उबर जतीन दास एक एवा करांतिकारी है ता क्या जेणे आजिवन उपवास थी शहीदी वअर लिधी मतलब के जारेम ने 48 थो त्यारती थे वो उपवास उपर उत्रहा था और चौंसेठ 64 दीवस सुधी तेवो ये उपवास करियो अने तेवो भाई शुके भाई के शहिदी प्राप्त करी ले दिये हती भाई तो आवा पन क्रांतिकारी ओ हता जेने आपड़े अवश याद राखवा जोईये भाई सविनै कानून भंगनी चलवल कै साल मा शरू थेई तो इस्विशन उगणी सोने तीस मा पाई सविनै कानून भंगनी सलवल निवाद करिये तो उगणी सोन तीस मा शरू थेई विनै साथे कानून नो भंग सविनै कानून भंग आव नाम राखेलू छे भाई आगलना प्रश्णों तरफ वधिये पहला कई दो तमने कि मैं वीडियो कमतो होई तो एक लाइक आपी देजो शेर करी देजो कमेट सक्षन मा तमारी किमती कमेट अवश्य थी अवश्य कर जो सविनाई कानोन भंग अंदोलन संदर्व मा गांधी जिये क्या कार्यक्रम के योजनानी शिर्वात करी हती तो भै जे दांडी यात्रा थे दांडी कुछ थै तो ए भै सविनाई कानोन भंग अंदोलनना संदर्व मा गांधी जिये भै गांधी जी ये दांडी मार्च रोबत दांडी यात्रा नो अखो कारेक्रम भाई बनावियो हतों तो एपने का याद राखवा जेवी बाबत कई शकाई भाई गांधी जी ये दांडी कुछ क्यारे अने क्या थी शरुवात करी पई गांधी जी द्वारा दांडी कुछ अने इनी शुरुवात क्या रथी थाई, क्या थी थाई, और अबर आवा सवाल अभिश क्या आवनारी परिक्षावों मां, तो भाई आनू सोलूशन लावी आपड़े, जो ये तपास करिये, और यहाँ वीडियो ने लाइक करता, न भूलता, पर गांधे जी ये दांडी कुछ, बार मार्च उगणी सोने तीस ना रोज शरू करी, क्या रहे शरू करी भाई, बार मार्च उगणी सोने तीस, अवे क्या थी शरू करी, तो साबर मती आश्रम अमदावाद थी भाई, गांधी जी ये शुरू करी भाई, तो दांडी कुछ शरू करी भाई, बराबर याद र गांदी कुछ मां गांदी जी साथे 78 वरोबर केटला भैं अठियो तेर लोको जोडाया हाता संकडायेला हाता भैं आवा सवालों पन पूछाई शक्या अमदावाद थी दांडी वच्चे नू अंतर केटलू थाईच भैं घणत्री करिये तो अमदावाद थी लेने दांडी वच्चे नू अंतर 373 किलोमेटर जटलू थाईच भैं त्रांडी वच्चे नू अंतर केटलू थाईच भैं त्रांडी यात्रा क्यारे दांडी खाते पहुंची हाती तो भैं आनी चर्चा करिये तो पांच एप्रिल उगुणी सोने तीस ना रोज भैं 5. एप्रिल उगुणी सोने तीस ना रोज ज快 दांडी यात्रा जगें धार मार्च उग्शने तीस ना रोज निकली अने 5. एप्रिल उगुणी सोने तीस ना रोज पहुंची गया साजे पॉंची गया आने सवारे 6 एप्रिल गांधी जी ए मिठाना काईदानो भंग करी ना क्यो बस आने पचिनो एज सवाल छे गांधी जी ए मिठाना काईदानो क्यारे भंग करियो तो भै गांधी जी ए वाद करिये तो मिठाना काईदानो भंग 6 एप्रिल ओग्णी सो ती गांदी जीयन अब्बास तयव जीनी अटकायत पशी सत्याग्र नी आगेवानी कोने लिदी हती। गांदी जीये कोने डुमली चोर नू बिरुद आपियो हतु। गांदी जीये कई गोल में जी परिशद मा गांदी जीये कई गोल में जी परिशद मा आजर रही हता। मिठु पकवानी स्वतंत्रता शांत पकेटिंग अन सत्याग्रहियों ने जेलमुक्त करवा जेवा महत्वना मुद्दा धरावतो गांदी इर्वीन करार कई साल मा करवा मा आवयो। तो इस्विसन ओगणी सोने 31 मा गांदी इर्वीन करार करवा मा आवयो। आवयो छे बिजा विश्वयूद नी शुरुवात कई साल मा थयाती। पाई बिजा विश्वयूद नू स्टार्टिंग इस्विसन इस्विसन ओगणी सोने 49 नू वर्ष छे बाई याद रागजो बाई इस्विसन ओगणी सोने 49 नू छे। व्यक्तिगत सत्याग्रह ना प्रथम सत्याग्रही कौन हता तो विनोबा नरहरी भावे अपर विनोबा भावे छे ये व्यक्तिगत सत्याग्रही ना प्रथम सत्याग्रही हता भै व्यक्तिगत सत्याग्रहनी शुरुवात क्या स्थाले थी और क्यारे करवामा आवी हती तो भाई जो ये आपणे व्यक्तिगत सत्याग्रहनी शुरुवात पवनार और वर्धा आश्रम थी पवनार और वर्धा आश्रम उग्णिसोने चालिस थी वे करवामा आवी हती क्रिप्स मिशन भारत मा कई साल मा आवियो हतु तो इस्विशन उग्णिसोने बेतालिस मा भै क्रिप्स मिशन अमल मा आवियो हतु पाकिस्तान नी अलग मांगणी क्यारे थै हती तो भै मार्च मा अन मार्च मैना मा उग्णिसोने चालिस मा लाहोर मा भै पाकिस्तान नी मांगणी थै हती हिन्द छोड आंदोलन क्यारे शरू करवा मा आवियो तो आठ ओगस्ट आठ ओगस्ट उग्णिसोने बेतालिस ना रोज भै आठ ओगस्ट उग्णिसोने बेतालिस ना रोज हिन्द छोड आंदोलन नी शिरूवात थाई भै करेगे या मरेगे करेगे या मरेगे असुत्र कोणे आपियो करने क्यारे आपू तो बाई बापु ये आपू इर लगे गांधी जी आपेलू छे आने हिन्द छोड आंदोलन ना समय दरम्यान बापु द्वारा उच्चारावामा आवेलू आसुत्र चे करेगे या मरेगे परवर करेगे या मरेगे आजादी तो लेकर ही रहेंगे उत एवु कउचु बै जालो सुभाष्चंद्र बोजुनों जन्म क्यारे आने क्या थयो हतो तो बै तेविस जन्युआरी अड़ार सोना हत्ताणू ओडिसाना कटक शाहर मा थयो हतो बै जो आज सवाल पूचाई गयो बै सुभाष्चंद्र बोजुनों एकादो सवाल आउनारी कोई पन एक्जाम होय एमा अवश्य जहुआ मलशे तो तेविस जन्युआरी अड़ार सोने हत्ताणू ना रोज ओडिसाना कटक शाहर मा बै बरबर सुभाष्चंद्र बोज नो जन्मा थयो हतो चलो दिल्ली जाय हिंद नू सुत्र कोणे आपली हतो तो बै चलो दिल्ली अन जाय हिंद नू सुत्र पन सुभाष्चंद्र बोज द्वाराज अप्पामा आवि हतो अर्पित थयो हतो बै सुभास्चंध्रबोज कॉंग्रेजना क्या अधिवेशन मा अध्यक्सतरीख रहिया है था हरिपुरा अधिवेशन 2 लिखाते इस विशन Ognisowne Adekty Sus meus 2 लिखाते अन्य त्रिपुरा अधिवेशन इस्विशन Ognis ह производ 49 ओगन 4 लिख मा बे अधिवेशन मा पै सुभाष चंद्र बोज अग्रेसर रहिया हाता अध्यक्ष तरीके रहिया हाता अध्यक्ष तरीके शोब्या हाता पै एक हरीपुरा अधिवेशन इस्विशन अग्रिसोने अड़त्रिसमा अने त्रिपुरा अधिवेशन इस्विशन अग्रिसोने अग तम मुझे खूंदौं में तुम्हे आजादी दूंगा भाई इस विसन 59 49 म स्चुभास्ट चंस्थान्दर बोज जक्या पक्षिनई स्थापना करी हती फोरवड ब्लोक नामनी संस्थानी रचना करी हती इस विसन 59 49 म स्चुभास्थ चंदर बोज द्वारा forward block नमना एकाखी नवी संगठन संस्थन सापना करी ओके वालिडा मित्रो विडियोग महाई तो लाइक आपी देजो शेर करी देजो कमेट सक्षिन मा कमेट करें आग जुगाई